दोस्तो अधिक्तम आपको मार्केट में पेटल और डीजल वाली गाड़िया आप देखते होंगे और आप अभी थोड़े समय के बाद इलेक्ट्रिक भी बहुत ज़्यादा गाड़िया देखते होंगे अधिक्तम दोस्तों इलेक्ट्रिक गाड़ी आप ज़्यादा देखते हैं कही न कही आप सोचते हैं कि पेटल के ज़्यादा पेसे की वज़े से आप इलेक्ट्रिक के वर जाना पसंद करते हैं यही पर दोस्तो कही न कही एलेक्ट्रिक में भी प्रोब्लम आती है कि कही पर डिस्चार्ज हो जाए या कुछ हो जाए तो आपको प्रोब्लम आ सकती है यह फिर आप लंबे टूर पे उसमें नहीं जा सकते हैं तो दोस्तो आप कही ना कही पेट्रोल वाले गाड़ी को चूज करते हैं और आपके यो ओप्शन्स हाई रहता है यानि कि आप लोंग ट्रिप के लिए पेट्रोल वाले गाड़ी को चूज करते हो दोस्तो पेट्रोल में ही आपको एक और बेनिफिट आने लग गया AC buy का भी लोन्च हो चुकी है जो कि आपको petrol पे भी चलेगी और CNG पे भी चलेगी यानि कि आप CNG भी इसमें डाल सकते हो पेट्रोल भी डाल सकते हो यानि कि आपके लिए long drive के लिए काफी benefit वाले गाड़ी अभी लोन्च हो चुकी है मार्केड में जिसका नामे बजाच freedom 125 दोस्तो ये गाड़ी आपको काफी range देने वाली है जिसके बाद में आपको काफी mileage देने वाली है दोस्तो दोनों में compound है ही गाड़ी जिसके बारे में इसकी गाड़ी की पुरी detail हम जानते है तो आपको इस गाड़ी में mileage यानि कि आपको प्रती kilogram CNG में 102 km और प्रती liter paddle में 65 km का mileage देगी जाने कि आप अगर CNG डालोगे इसमें तो आपको एक लिटर में 102 km की प्रती liter range देगी जिसके बाद में आपको patrol में ये आपको 65 km का mileage देगी अगर दोस्तों इस bike की safety range की बात करें तो आपको 330 किलोमेटर है यानि कि CNG पर ये 200 किलोमेटर और पेटल पर 130 किलोमेटर चलती है यानि कि अगर पूरा दावा करें इस गाड़ी का तो आपको ये sufficient इतनी रेंज दे देगी और कम से कम आपको जो मैंने पहले बताई 102 और 65 ये देगी जिसके बाद में टेक शम्ता की बात करें तो आपको इसमें बाइक के सीट के नीचे 2 किलोग्राम की CNG टैंक है और सीट के सामने 2 लेटर का पेटल टैंक है यानि कि सीट के नीचे आपको 2 किलोग्राम का CNG टैंक के दे रखा है और आपको 2 लिटर का petrol tank है यानि कि काफी बेतिर नहीं इसकी गाड़ी का जिसके बाद में इसकी engine बाइक में बात करें तो आपको 125cc का air cold engine दे रखा है जो की 9.3 BHP और 9.7 ANM का टार्क पेदा करता है जिसके बाद में transmission बाइक में 5 speed gearbox है और गाड़ी में बाइक के 17 एंड 16 इंच का yellow wheel दे रखा है यानि कि yellow wheel भी काफी बहत्रिन दे रखा है इस गाड़ी में आपको और suspension की बात करें तो बाइक में टेकनोलोजी के फर्स एक monoshop दे रखा है जिसके बाद में braking line की बात करें तो आपको disc brake दे रखा है और जिसके बाद में combo brake है यानि कि आपको दोनों brake इसमें मिल जाते लेकिन दोनों सुरी पर drum brake भी हो सकते यानि कि अगर बात करें आप जिसा model चूज करते हूँ उससाब से आपको brake system मिल जाँगे या drum brake मिल सकते है या disc brake मिल सकते जिसके बाद वेरियंट है या बाइक की तीनों वेरियंट में उपलब दे प्यूटर ग्रे और एबोनी ब्लेक और रेसिंग रेड साइबर हाइड और केरिबियन ब्लू शामिल है यानि कि इत्ते सारे वेरियंट आपको मिल सकते अगर इस गाड़ी की प्राइस की शिरुवाती प्राइस की बात करें हम तो आपको काफी कम प्राइस में ये गाड़ी मिलने वाली यानि कि आपको एक शुरूम प्राइस ओनली पिंचान मजर आपको प्राइस मिलने वाले अगर इसकी feature की बात करें तो आपको सारे digital feature इसमें आपको देखने को मिलेंगे यानि कि अगर बात करें तो आपको सारे digital feature इसमें मिल लाएंगे antiseptic मिल लाएगा आपको alarm मिल लाएगा और जिसके बाद में आपको एक smart display मिल लाएगा यानि कि पेट्रोल वाले गाड़े में भी आपको बेतरिन फिचर मिलने वाले अगर आपको ये गाड़ी लेनी है तो आप हमारे कमेंट बोक्स में बता सकते हो हम आपको इस पर डिसकाउन दिलवा सकते हैं और आपको गाड़ी केसी लेगी ये भी जरूर बताए धन्यवाद